Hello friends, welcome back to my channel. मैं Dr. Priya आप सभी का मेरे चैनल Drmumma में स्वागत करती हूँ। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया किस तरीके से आप बच्चे की फिजिकल ग्रोथ को मॉनिटर कर सकते हैं। वो मॉनिटर kaise करना है वेट के अकॉर्डिंग, तो सारा डिटेल में आपको मैंने डिस्कस करके बताया है लास्ट वीडियो में। अगर आपने नहीं देखा तो वो वीडियो जरूर देखें। और आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से हम बच्चे की मेंटल ग्रोथ यानी कि बच्चे की इंटेलिजेंस या फिर जो iq बोलते हैं उसको हम kaise इम्प्रूव कर सकते हैं। खाने में या रूटीन में ऐसी क्या चीज़ें इंक्लूड करें जिससे कि बच्चे की ओवरऑल brain का जो डेवलपमेंट है, बॉडी का तो हम देख लिए कि वेट बढ़ाने से, वेट मॉनिटर करने से हमको पता चल रहा है कि बच्चे का ओवरऑल फिजिकल ग्रोथ अच्छी हो रही है, लेकिन मेंटल ग्रोथ तो बहुत इंपॉर्टेंट है। हर पेरेंट चाहता है कि उसका बच्चा बहुत इंटेलिजेंट रहे, जो भी करे लाइफ में बहुत अच्छा करे, हमेशा नंबर वन में रहे। लेकिन सोचना अच्छी बात है, लेकिन हमको कुछ स्टेप भी लेने होंगे, कुछ चीज़ें हैं वो इंक्लूड करनी होंगी बच्चे की डेली लाइफ में। आप में से कितने पेरेंट्स ऐसे हैं जो बच्चा जब स्कूल जाता है तो जो भीगा हुआ बादाम रहता है आप उसको जरूर खिलाते हैं, सब खाते हैं, हमने भी खाया है। ये माना जाता है कि बादाम खाने से dimag तेज होता है, बिल्कुल सही है, लेकिन ये कंप्लीट नहीं है। क्यों नहीं है कंप्लीट, मैं आपको समझाती हूँ। देखिए, सबसे पहले जानते हैं ये brain बनता kaise है, बना मतलब brain के अंदर है क्या। तो brain जो है, आपने अगर कहीं फोटो देखी होगी, मैं भी फोटो यहाँ पे जो दिखा रही हूँ, इसमें brain जो है बहुत ही कॉम्प्लेक्स दिख रहा है, उसमें ऐसे ग्रूव्स और एलिवेशन जो होते हैं वो होते हैं। ये क्यों होते हैं? ताकि brain का ओवरऑल सरफेस एरिया बढ़ा रहे। सरफेस एरिया बढ़ने से क्या होगा, उतने ज्यादा न्यूरॉन्स इकट्ठे होंगे। न्यूरॉन्स क्या है? न्यूरॉन्स एक बिल्डिंग ब्लॉक है brain का। बिल्डिंग ब्लॉक से क्या मतलब है, जैसे कि एक दीवार बनती है, दीवार में क्या एक एक ईंटें जोड़ के पूरी दीवार तैयार होती है। उस तरीके से बहुत सारे न्यूरॉन्स, मिलियंस ऑफ न्यूरॉन्स इकट्ठा होके बनाते हैं brain का अल्ट्रा स्ट्रक्चर, मतलब brain पूरा फॉर्म हो रहा है। कभी भी हमको अगर यहाँ पे मच्छर काटा, brain को सिग्नल जाता है कि मच्छर काटा, उसको हमको मारना है, तो कितने फास्ट एक्शन हो रहा है, यहाँ से कर, इस हाथ से करंट जा रहा है स्पाइनल कॉर्ड के थ्रू brain को, brain कमांड कर रहा है, ऑर्डर दे रहा है कि मारो, तो ये हाथ एक्ट हो रहा है मारने के लिए। तो ये जो है कंडक्शन वेलोसिटी कितनी फास्ट रहेगी brain की, ये कुछ चीजें डिटरमाइन करती है कि conduction velocity, decision making power कितना स्ट्रांग रहेगा। कुछ लोग होंगे जो याद करते हैं, पढ़ते हैं, या फिर आपके बच्चे एक बार पढ़ते हैं उनको लंबे समय तक याद रहता है। कुछ बच्चे ऐसे रहते हैं उनको बार बार रिवाइज करना पड़ता है।
इन सब चीज़ों में कई सारे फैक्टर्स डिटरमाइन होते हैं, स्पेशली न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। चलिए न्यूट्रिशन में हमको क्या इंप्रूव करना है उसके पहले जानते हैं ये जो न्यूरॉन्स है ये बने किससे हैं। तो जो न्यूरॉन्स हैं उनमें मेन होता है फैट। अब आप बोलेंगे फैट तो नुकसानदायक होता है, हाँ, लेकिन कुछ फैट होते हैं जैसे एसेंशियल फैटी एसिड्स, वो बॉडी खुद नहीं बना रही है, बॉडी को उसकी ज़रूरत है brain में। ये एसेंशियल फैटी एसिड होते हैं दो तरीके के, omega three fatty acids and omega six fatty acids. ये प्रेजेंट होते हैं, ये दोनों फैटी एसिड्स जो एसेंशियल फैटी एसिड्स हैं ये कहाँ प्रेजेंट होते हैं? एक तो न्यूरॉन्स की चारों ओर कवरिंग में, दूसरा हमारे आंखों के पीछे रेटिना होती है उसमें प्रेजेंट होता है। अब रेटिना में क्या इंपॉर्टेंट काम है? देखिए, जब हम कुछ पढ़ते हैं, आजकल नई टेक्निक बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रही है, ऑडियो विजुअल लर्निंग। इसका मतलब क्या है? मतलब हम जो कानों से सुनते हैं, आंखों से देखते हैं, उस सब की memory क्रिएट होती है और वो लॉन्ग टर्म लर्निंग में हेल्प करती है। मतलब अगर आपकी विजुअल memory जितनी अच्छी रहेगी, रेटिना जितना स्ट्रांग रहेगा, उतनी अच्छी लर्निंग होगी। उसके लिए क्या चाहिए? Essential fatty acids. Brain development जो हो रहा है वो किस किस एज में कितना कितना होता है, उसके अकॉर्डिंग हम डिसाइड कर पाएंगे किस एज में हमको कितना और कब खिलाना है। देखिए, खिलाना ठीक है, लेकिन कब खिलाना है ये पता होना चाहिए। Right thing at the right time is very important. तो जो बच्चे का brain का डेवलपमेंट है वो बच्चा जब माँ के पेट में रहता है तब से शुरू हो जाता है। लगभग तीन हफ्ते का जब बच्चा रहता है, जब तक प्रेगनेंसी पता भी नहीं चलती है कई बार, तब से brain डेवलपमेंट चालू हो जाता है। जी हाँ, और जब बच्चा पैदा होता है, बच्चे का brain का मतलब हेड का साइज बड़ा होता है हमारे कंपेयर में। हमारे brain का साइज और ओवरऑल बॉडी का साइज जो है उसका रेशियो जो है बच्चे में अलग रहता है। बच्चे में brain का साइज ज़्यादा बड़ा होता है क्योंकि brain का काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हो चुका रहता है बर्थ होने के पहले। उसके बाद up till two years eighty percent brain का विकास हो जाता है और अप टिल फाइव ईयर्स लगभग नाइन्टी फाइव परसेंट। तो आप देख रहे हैं, अपने बादाम खिला तो रहे हैं बच्चे को, लेकिन अगर आपके बच्चे का छः साल सात साल का बच्चा है तो उसका ऑलरेडी 95 परसेंट brain ग्रोथ हो चुकी है। तो अगर आपका बच्चे पाँच साल से कम है तो आप उनको कोशिश करिए अभी जो मैं चीज़ें बताऊंगी फूड आइटम्स वो डाइट में शामिल करिए। तो मेरा कहने का ये मतलब नहीं है कि हमको सिर्फ पाँच साल के पहले ध्यान देना है, उसके बाद ध्यान देने का मतलब नहीं है। उसके बाद भी हमको ध्यान देना है। जिस तरीके से आप घर में इंटीरियर कराते हैं बहुत सुंदर सा, तो क्या एक बार कराने के बाद छोड़ देते हैं, उसकी टेक केयर नहीं करते? करते हैं। जब तक आप कोई चीज़ अच्छी बनाएंगे उसको संभाल के नहीं रखेंगे तो वो डिस्ट्रॉय हो जाएगी, उसमें डीजनरेटिव चेंजेस आने लगेंगे। तो हमको पहले पाँच साल में जो ध्यान देना है वो बनाने के लिए अच्छे से अच्छा स्ट्रक्चर बने, उसके बाद जो कर रहे हैं हम पाँच साल के बाद उसको मेंटेन रखने के लिए ताकि वो खराब ना हो। तो I hope अभी तक की बातें आपको क्लियर होंगी। चलिए मैं बताती हूँ ये ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स जो हैं ये प्रेजेंट किसमें होते हैं। तो वेजिटेरियन सोर्सेज की अगर बात करें तो सबसे पहले है वॉलनट, अखरोट। किसी ने ऑब्जर्व किया अखरोट का जो शेप जो होता है वो लगभग ह्यूमन के brain जैसा दिखता है। आप ये दोनों पिक्चर कंपेयर करिए। दूसरा है बादाम, बादाम में बहुत अच्छा सोर्स होता है। तीसरा है फ्लैक्स सीड्स। जी हाँ, फ्लैक्स सीड्स या फ्लैक्स सीड का ऑयल जो होता है वो भी हाईली रिच होता है ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स में। फोर्थ है चिया सीड्स। चिया सीड्स छोटी छोटी सीड्स होती हैं, उनको भिगा के कई लोग जो डाइट कॉन्शियस रहते हैं वो यूज करते हैं, उसमें भी काफी रिच सोर्स होता है, तो आप बच्चे के फूड आइटम्स में इनको इंक्लूड कर सकते हैं। साथ में ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, और जो नॉन वेज है वो जो कोल्ड वाटर फिशेस होती है जैसे सालमन, टूना, वो अगर इंक्लूड करते हैं डाइट में तो बहुत अच्छा रहेगा, उसमें काफी रिच सोर्स रहता है ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स का। और लास्ट में है एग। तो ये सारी चीजों को बच्चों की डाइट में इंक्लूड करना है। तो हम कब से कर सकते हैं? देखिए बहुत सारी चीजें जैसे नट्स हैं, मैंने ऑलरेडी ड्राई फ्रूट के वीडियो में बताया है कि एक साल के बाद यूज करना है। तो एक साल के बाद आप थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में जो ड्राई फ्रूट पाउडर बना रहे हैं, जो भी बच्चे को स्नैक्स दे रहे हैं जैसे दलिया, खिचड़ी या फिर खीर, तो उसमें थोड़ा थोड़ा ये वॉलनट, बादाम जरूर इंक्लूड करें। मैंने ऑलरेडी वेट के वीडियो में बताया है जो काजू पिस्ता होते हैं वो वेट के लिए ज़्यादा यूजफुल हैं और brain के लिए वॉलनट और बादाम। तो जब आप ड्राई फ्रूट पाउडर बनाते हैं ये सारी चीज़ों को इंक्लूड करिए ताकि बच्चे को ओवरऑल ग्रोथ एंड डेवलपमेंट हो, फिजिकल ही नहीं मेंटल भी। तो ये तो हो गई बर्थ के बाद की बात। लेकिन अगर प्रेगनेंसी में भी आप अपनी डाइट को ये एसेंशियल फैटी एसिड रिच रखते हैं, कुछ लोग सोचते हैं कि नहीं फैट नहीं लेना है, तो हमको कौन सा फैट नहीं लेना है, जो बैड फैट है और गुड फैट है, ये आपको पता होना चाहिए। तो जैसे वॉलनट है उसमें गुड फैट है, एसेंशियल फैटी एसिड्स है, वो आपको लेना जरूरी है। जो ट्रांस फैट होते हैं वो नहीं लेना है। तो अगर मदर अच्छी डाइट प्रेगनेंसी से ही चालू रखती है तो बच्चे का brain ग्रोथ डेफिनेटली बहुत अच्छा रहेगा राइट बिफोर द बर्थ. खाने में भी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, अगर आप नॉनवेज खाते हैं तो एग, वॉलनट, ये सब अपनी डाइट में इंक्लूड करें ताकि बच्चे को सफिशिएंट क्वांटिटी में आयरन और एसेंशियल फैटी एसिड्स मिलते रहें। बच्चे का dimag बहुत स्पीड में ग्रो कर रहा है दो साल तक।
और पाँच साल तक लगभग कंप्लीट एडल्ट साइज का brain बन जाएगा। तो ये शुरुआती साल में अगर आप बच्चे को अच्छे से ध्यान रखेंगे, नींव जितनी स्ट्रांग रहेगी बिल्डिंग उतनी स्ट्रांग रहेगी, मतलब उसका आगे का पूरा लाइफ अभी पे डिपेंड करता है। इनिशियली बहुत सारे लोग सोचते हैं अभी क्या ज़रूरत है, थोड़ा बड़ा हो जाए तब करेंगे, लेकिन वेट नहीं करना है। ये सारी चीज़ों का आप ध्यान रखेंगे तो डेफिनेटली आपका बच्चा बहुत अच्छा करेगा, लाइफ में एक्सेल करेगा, आपकी सारी एक्सपेक्टेशंस पे खरा उतरेगा। तो आई होप आज का वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो, यूजफुल लगा हो। अगर आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा मदर्स के साथ शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.